साथियों, राजस्तान का कोई कोना ऐसा नहीं है, जहां कि वीर माताओं ने देश के लिए अपनी संतान न दी होगा। सीना चोड़ा हो जाता है, लेकिन कॉंग्रेस के सरकार ने हमेशा फोज को कमजोर बनाए रखने के लिए वही उसकी नियत रही है। इन्होंने उसमें से भी कटकी कर लेती, इसमें से भी कटकी कर लेती। बॉफार्स गोटाले को भी ये देश कभी नहीं भूल सकता। कॉंग्रेस ने सब्मरीन में गोटाला किया, कॉंग्रेस ने हेलिकॉप्टर में गोटाला किया। जल हो, नब हो, थल हो, जहां जाओ, कॉंग्रेस का पंजा एक ही काम करता है। लूटो, और मैं आज आपको बता दो, अगर ये कॉंग्रेस सरकार तेरा में न गई होती, तो वो हमारे तेजर, फाइटर, ट्रेजस जो फाइटर प्लेन बनाएं न, आज आस्मान की उंचाहियों को छोड़ रहे हैं, वो तेजर्स फाइटर प्लेन भी कागजों पर ही रह जाते, देश के जवानों को नहीं मिलते हैं। कॉंग्रेस कभी नहीं चाहती थी कि तेजर्स अपनी उडान भरे, इस बहाने भी कॉंग्रेस ने देश में बड़ारा गोटाला करने की फिराक में बैटी थी। का अगर हमारा विमान नहीं बनेगा, तो बहार से लाएंगे, कठकी काटेंगे, बस पीडी दर पीडी खाते जाएंगे। साथियों, कॉंग्रेस ने फोजियों को किस तरह दोखा दिया है। इसका एक उधारा बन रंक बन पेंशन भी है। कॉंग्रेस सरकार जिर्फ पांसो करोड रुपे रखकर जूट बोलते थी कि ओवारुपी लाएंगे। और उनके नेता तो यह पूरी फोजियों के बीच जाकर के फोटो निकल वाते थे। और ऐसा जैसे वह रुपी आ गया। पांसो करोड रखा था। यह भाजपा सरकार है जिसने आपसे गारंटी की थी वह आरुपी की वह गारंटी पूरी कर दी फाइदा पुरा कर दिया। जहां कॉंगेरेश सरकार वन रैंग वन पैंशन पर पांसो करोड रुप्या खर्च कर दे की बात कर रही थी। उनकी सोच भी इतनी सीमित थी। आज हमने लागू करने के बाद नब्वे हजार करोड से भी जादा कितने। कि जड़ा बोलिए कितने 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 कि नब्वे हजार करोड से जादा मेरे जबान परिवारों को पहुचा दिये हैं। जब नियत साफ होती है, जब इरादे नेक होते हैं, तो काम भी ऐसे मजबूती ते होते हैं। कितने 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 क